हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और आज मैं आपके साथ my cute innocent empress का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड, पिछले पार्ट में हमने देखा था वांजी जो एक वाइफ बनना सीख रहा था और जिसके चलते वह लेडीज़ के क्लोथ पहनकर नाश्ते के टेबल पर आया था। सिचैन ने वांजी से कहा था, वांजी तुम एक मेल वाइफ बनने वाले हो, तुम कोई फीमेल वाइफ नहीं बनने वाले हो, तो तुम्हें इस तरह फीमेल वाइफ के कपड़े नहीं पहनने होंगे, तुम्हें मेल वाइफ के कपड़े पहनना सीखना होगा। वांजी जो वाइफ का मतलब ही नहीं जानता तो फिर वह मेल या फिर फीमेल वाइफ का क्या मतलब समझेगा। और वांजी ने नाश्ते के टेबल के पास ही वह किलोत उतारते हुए गुस्से में अपने रूम की तरफ जाते हुए कहा, मुझे नहीं बनना किसी की वाइफ वाइफ। और वांजी जो अपने रूम में जा चुका था। सिचैन और चिरेन जो वांजी की तरफ देख रहे थे और सोच रहे थे, वांजी को इस रिश्ते के बारे में समझाना बहुत ही मुश्किल है और वह नहीं जानता अगर वह यह सब समझे बिना वहाँ पर जाएगा तो उसके लिए यूनमेक राज्य में सरवाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और एम्परर वुशियान वह भी उसे नहीं जानते। तो चलिए फ्रेंड, स्टोरी में इसे आगे बढ़ते हैं, लेकिन फ्रेंड स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए अब स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। चिरेन ने सिचैन से कहा, सिचैन जाओ और उसे नाश्ते के टेबल पर लेकर आओ। तुम जानते हो उसे भूख बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है, अगर वह थोड़ी देर भी भूखा रहता है तो उसकी तबीयत खराब हो जाती है। जाओ और उसे यहाँ पर लेकर आओ, हम बाद में सोचेंगे कि हमें आगे क्या करना है। सिचैन ने अपने अंकल की बात मानते हुए में उन्हें आंसर दिया और वांजी के रूम की तरफ चला गया। वांजी जो बहुत ही परेशान बेड पर बैठा हुआ था, लेकिन सिचैन को देखकर उसने अपना मुंह एक बलून की तरह फुला लिया। सिचैन मुस्कुराया और सिचैन वांजी के पास बैठ गया। सिचैन ने वांजी से कहा, वांजी मैं जानता हूँ तुम्हें यह सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन वांजी, तभी वांजी ने कहा, मैं जानता हूँ यह सब माँ और बाबा की विश है। और वांजी ने बहुत ही मासूमियत से सिचैन की तरफ देखा और कहा, लेकिन मैं यहाँ से कहीं भी नहीं जाना चाहता, हमेशा आपके अंकल के और चिंगई के साथ क्लाउड रेसेस में ही रहना चाहता हूँ। सिचैन जो वांजी की बातों से खुद को संभाल नहीं पा रहा था और सिचैन ने वांजी को अपने गले से लगा लिया। वांजी ने सिचैन के गले लगे हुए ही कहा, भाई मैं किसी की वाइफ नहीं बनना चाहता, मैं आपकी तरह क्लाउड रेसेस में ही रहना चाहता हूँ। सिचैन जिनकी आंखें वांजी की बातों से नम हो चुकी थी, क्योंकि वह भी अपने मासूम से भाई को खुद से दूर नहीं भेजना चाहते थे, मगर वह एक ओमेगा है और वह एक ना एक दिन तो किसी अल्फा के साथ अपनी फैमिली बनाएगा ही, और ना जाने वह अल्फा किस तरह का होगा। और आज जब वह एक एम्प्रेस के रूप में एक एम्परर फैमिली में शामिल होने वाला है और सबसे बड़ी बात यह है कि यह रिश्ता उनके पेरेंट्स ने जोड़ा है और वह इस रिश्ते से इनकार नहीं कर सकते। सिचैन ने वांजी के सर पर हाथ फिराते हुए कहा, ठीक है वांजी, अगर तुम नहीं चाहते तो हम महारानी से कह देते हैं कि वह अपने बेटे के लिए कोई और वाइफ ढूंढ ले, क्योंकि हमारे लान वांजी तो हार मान चुके हैं। वांजी ने तेज़ी से सिचैन के कंधे से अपना सर हटाया और खुद को मज़बूत बनाते हुए कहा, किसने कहा कि लान वांजी हार मान चुके हैं? लान वांजी कभी भी हार नहीं मानते। सिचैन मुस्कुराया और सिचैन ने कहा, तो क्या लान वांजी? तभी वांजी ने कहा, हाँ, लान वांजी एक बार फिर से कोशिश करेंगे वाइफ बनने की। अब मुझे बताओ गग्गा, वाइफ बनने के लिए क्या करना होगा? सिचैन जो मुश्किल से ही अपनी हँसी रोक पा रहे थे और सिचैन ने अपने लिप्स को आपस में दबाते हुए कहा, हम्म, लेकिन चलो पहले हम नाश्ता करते हैं, क्योंकि लानवान जी को एक वाइफ बनने के लिए बहुत ही ताकत चाहिए और नाश्ते के बिना तो लानवान जी में ताकत नहीं आएगी। वानजी जिसने बहुत ही क्यूटली अपना सर हिलाते हुए कहा, हम्म, गगा ने बिल्कुल सही कहा, नाश्ते के बिना तो लानवान जी में बिल्कुल भी ताकत नहीं आएगी। और वानजी अपने भाई की बात मानता हुआ नाश्ते के टेबल पर जाने के लिए तैयार हो गया। लेकिन सिचैन जिसका दिल अपने भाई को देखकर बैठा जा रहा था, क्योंकि वह नहीं जानता कि उनके सिवा कोई उसकी मासूमियत की कीमत जानेगा भी या नहीं। और उधर यूनमेक राज्य में जियांग चेंग और रानी यू के बीच में एक बहुत ही बड़ी बहस चल रही थी। रानी यू ने गुस्से में जियांग चेंग पर चिल्लाते हुए कहा, मैंने तुमसे कह दिया है तुम्हारी मैरिज जिन सेक्ट की राजकुमारी मियांग मियांग के साथ ही होगी। जियांग चेंग ने भी लगभग अपनी माँ पर चिल्लाते हुए कहा, माँ, मैंने भी आपसे कई बार कहा है कि मैं वेंचिंग को पसंद करता हूँ और मैं उसके सिवा किसी और से मैरिज नहीं करूँगा। मैडम यू ने कहा, शायद तुम भूल गए हो, वह इस राज्य की केवल एक सर्वेंट है और वैसे भी वह वैन सेक्ट से आई है और मुझे तो उसके करेक्टर को लेकर हमेशा शक रहता है। वह करेक्टर से बिल्कुल भी सही नहीं लगती। वह पूरा दिन उस बेबूशान के रूम में रहती है, ना जाने वह सारा दिन एक साथ रूम में क्या करते होंगे। जियांग चैंग ने कहा, माँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, बेबूशान उसे एक सीजे की तरह मानता है। उसके लिए जिस तरह हमारी चीज़ें यानली हैं, वैसे ही उसके लिए वेंचिंग भी उसकी एक सीजे की तरह है। वह तो हमेशा उससे एक बच्चों की तरह फाइट करता रहता है। रानी यू ने जियांग चैंग पर गुस्से में चिल्लाते हुए कहा, यह सब तो लोगों को दिखाने के लिए है, तुम्हें क्या लगता है वह पूरा दिन रूम में बच्चों की तरह फाइट करते होंगे? जियांग चैंग ने कहा, माँ, आपको जो समझना है समझिए, लेकिन मैं वेंचिंग को पसंद करता हूँ और मैं उसके सिवा किसी और से मैरिज नहीं करूँगा। रानी यू ने भी कहा, लेकिन मैं कभी भी तुम्हारी मैरिज एक सर्वेंट के साथ नहीं होने दूँगी, तुम्हें जिन सेक्ट की राजकुमारी के साथ मैरिज करनी है और यह बात तुम अच्छी तरह से अपने दिल में बैठा लो। और कहती हुई रानी यू वहाँ से चली गई। जियांग चेंग जो अपने पैर पटक रहा था, जैसे वह बहुत कुछ करना चाहता हो, लेकिन वह कुछ भी नहीं कर सकता। उधर वुशियान जो सेनापति निमिंजे के साथ तलवार प्रैक्टिस कर रहा था, तभी वहाँ पर एक सर्वेंट आया और सर्वेंट ने कहा, माई मजेस्टी, आपको महारानी ने अपने रूम में बुलाया है। एम्परर वुशियान ने हमें अपना सर हिलाते हुए कहा, ठीक है, तुम चलो, मैं आता हूँ। एम्परर वुशियान ने नीमिंजे से कहा, ठीक है, आप सब प्रैक्टिस करो, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। और कहते हुए एम्परर वुशियान वहाँ से महारानी के रूम की तरफ जाने लगे। एम्परर विभूषियान जब महारानी के रूम में पहुँचे तो उन्होंने सबसे पहले महारानी को ग्रीट किया। महारानी ने कहा, एम्परर विभूषियान, गुसु के उस केस का क्या हुआ जो हमने तुम्हें सौंपा था? विभूषण ने अपना सर झुकाया और कहा, महारानी, मैं आज खुद उस केस पर काम करने जा रहा हूँ, इसीलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आज खुद वहाँ जाकर देखूँगा कि वह कौन लोग हैं जो वहाँ के रहने वाले लोगों को परेशान कर रहे हैं और उनसे वहाँ रहने के लिए मनी मांग रहे हैं। महारानी ने कहा, जाओ और जाकर देखो आखिर वह कौन लोग हैं जो हमारे राज्य का नाम खराब कर रहे हैं। हो ना हो यह वैन सेक्ट के लोग हैं, वही इस तरह की गिरी हुई हरकत कर सकते हैं। विभूषण ने कहा, ग्रैंडमा, मैं जा रहा हूँ और पता लगा कर आऊँगा कि आखिर वह कौन लोग हैं जो वहाँ के रहने वाले लोगों को इतना परेशान कर रहे हैं कि वह बार बार हमसे हेल्प मांग रहे हैं। महारानी ने कहा, विभूषण, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि कोई तुम्हें ना पहचाने कि तुम कौन हो। एम्परर विभूषण मुस्कुराए और विभूषण ने कहा, ग्रैंडमा, क्या तलक ऐसा हुआ है कि किसी ने मुझे पहचाना हो? महारानी ने कहा, हाँ, ऐसा कभी भी नहीं होता। तुम हमेशा लोगों के बीच में जाकर उनकी समस्या सुनते हो और उसका समाधान निकालते हो, लेकिन मैं फिर भी कहना चाहूँगी कि सावधान रहना। एम्परर वुशियान ने एक बार फिर से ग्रैंडमा को ग्रीट करते हुए कहा, ठीक है, मैं पूरी सावधानी बरतूंगा। और कहते हुए एम्परर वुशियान अपनी ग्रैंडमा के रूम से बाहर आ गए। तभी वहाँ पर एक 19-20 साल का लड़का आया जिसने एम्परर वुशियान को सर झुकाकर ग्रीट किया और कहा, एम्परर वुशियान, चलिए आपकी सवारी तैयार हो चुकी है, हमें गुसु के लिए निकलना होगा। एम्परर वुशियान ने उस लड़के की तरफ देखा और कहा, वैनिंग, तुम सबके सामने मुझे एम्परर वुशियान कहा करो, मैं अकेला हुआ करूं तब मुझे केवल वुशियान कहा करो। तुम्हें अकेले में मेरे साथ इतना फॉर्मल होने की जरूरत नहीं है, हम फ्रेंड हैं वैनिंग, हम बचपन से एक दूसरे को जानते हैं, इसीलिए तुम मेरे सामने इतना ज़्यादा फॉर्मल मत हुआ करो। वैनिंग ने कहा, एम्परर वुशियान, मैंने भी आपसे कई बार कहा है मुझे अच्छा नहीं लगता आपका नाम लेना, मुझे आपको एम्परर वूशियान ही कहना अच्छा लगता है। एम्परर वूशियान ने कहा, चलो अब इस बात पर हम यहाँ पर बहस नहीं कर सकते, हमें चलना चाहिए, क्योंकि अगर हम इस बात पर बहस करेंगे तो हमें सारा दिन लग जाएगा और हम यहीं पर खड़े हुए बहस करते रहेंगे और फिर भी हमारी बहस का कोई सोल्यूशन नहीं निकलेगा। वैनिंग जो अब एम्परर की बात पर मुस्कुराने लगा था और एम्परर वूशियान जो पहले से ही वैनिंग की बात पर मुस्कुरा रहे थे और वह दोनों अपने काम के लिए निकल गए। और उधर वांची जो जिंगई के पास बैठा था, जिंगई ने कहा, अब क्या हुआ मिनी लायन, तुम फिर से परेशान नजर आ रहे हो। वांजी ने कहा, जिंगई क्या तुम मुझे बता सकते हो कि बड़ा होने के लिए क्या करना पड़ता है? जिंगई ने अपने सर में हाथ मारा और कहा, तो क्या अब तुम्हें बड़ा भी होना पड़ेगा? वांजी ने पाउट बनाते हुए में अपना सर हिलाया। जिंगई ने कहा, बड़े होने के लिए तो हमें बड़ों की तरह काम करना होगा। बड़े लोग सुबह सुबह उठकर काम के लिए जाते हैं। तभी वांजी ने कहा, और फिर उसके बाद क्या करते हैं? जिंगई ने कहा, मेरे बाबा तो रात में वाइन पीते हैं। वांजी ने कहा, तो ठीक है जिंगई, मुझे बड़ा होने के लिए काम करना होगा। वह तो मैं अपने गगा की तरह लाइब्रेरी में कर सकता हूँ, लेकिन मुझे वाइन पीने के लिए कहाँ जाना होगा? जिंगई ने कहा, मेरे बाबा तो गुसू में जो बाहर शॉप है उन पर वाइन पी कर आते हैं। वांजी ने कहा, तो ठीक है, मैं लाइब्रेरी में काम करने के बाद वहाँ पर जाकर वाइन पीऊँगा, लेकिन क्या मैं सच में वाइन पीने के बाद बड़ा हो जाऊँगा? जिंगई ने कहा, हाँ हो तो जाने चाहिए, क्योंकि बड़े लोग ही वाइन पीते हैं और काम करते हैं। वांजी तेजी से खड़ा हुआ और वांजी ने कहा, ठीक है तो मैं काम करने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे बड़ा होना है। जिंगई ने वांजी के हाथ को पकड़ते हुए कहा, मिनी लायन जब तुम बड़े हो जाओ तो हमें मत भूल जाना। जी ने कहा, जिंगई मैं बड़े होने के बाद तुम्हें नहीं भूलूंगा, लेकिन मैं बड़े होने के बाद तुम्हारे साथ खेलने नहीं आऊँगा, क्योंकि बड़े लोग बच्चों के साथ नहीं खेलते। जिंगई ने थोड़ा सैड होते हुए कहा, तो क्या मिनी लायन तुम्हारे लिए बड़ा होना ज़्यादा ज़रूरी है? वांजी ने कहा, हाँ जिंगई, मेरे लिए बड़ा होना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि गग्गा ने कहा है कि मुझे पहले बड़ा होना होगा और जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मुझे खुद ब खुद सारी चीज़ें आ जाएंगी और मुझे अपने आप पता चल जाएगा कि वाइब कैसे बनते हैं। अब मुझे जाने दो जिंगई, मैं तुमसे बाद में मिलता हूँ, अभी मुझे पहले बड़ा होने दो। और कहता हुआ वांजी वहाँ से चला गया। वांजी सीधा अपने भाई के पास लाइब्रेरी में पहुँचा। वह जो वहाँ पर वर्क कर रहे थे। वांजी तेज़ी से लाइब्रेरी में आया और वांजी ने कहा, गग्गा, मुझे भी आपकी तरह काम करना है। सिचैन जो बहुत ही हैरानी से वांजी की तरफ़ देखने लगा था। सिचैन ने कहा, तुम्हें काम करना है। वांजी ने कहा हाँ काका, मुझे काम करना है। आपने कहा ना कि मुझे पहले बड़ा होना होगा और बड़े लोग ही काम करते हैं, काम करने से ही लोग बड़े होते हैं, जैसे आप काम करने से बड़े हो गए हैं। सिचैन जो अपने मन में सोच रहा था, वांजी काम करने से कोई बड़ा नहीं होता, बड़े होने के बाद ही सब काम करने लगते हैं। लेकिन वह अभी वांजी के मासूम सवालों का कोई जवाब नहीं दे सकता था, क्योंकि उसने खुद ही वांजी से कहा था कि तुम्हें बड़े होना होगा, तुम खुद ही अपने आप सभी चीज़ों का मतलब समझने लगोगे जब तुम बड़े हो जाओगे। और सिचैन ने कहा, अगर तुम बड़े होने के लिए मेरे साथ यहाँ पर काम करना चाहते हो तो तुम मेरे साथ काम कर सकते हो। और वांजी सिचैन के साथ लाइब्रेरी में काम करने लगा। सिचैन जो पेपर पर लिख रहा था, वांजी उन सभी पेपरों को सीरियल वाइज लगा रहा था। लेकिन हर एक घंटा बाद वांजी कह रहा था, गग्गा अब मुझे बताओ मैं कितना बड़ा हुआ। सिचैन जो नहीं जानते कि वह अपने मासूम भाई के सवालों का क्या जवाब दे, और सिचैन कह देते थे, हाँ तुम थोड़े से बड़े हुए, इसी तरह काम करते रहो तो तुम जल्दी बड़े हो जाओगे। और आखिर इसी तरह काम करते करते शाम हो गई। सिचैन और वांजी जो एक साथ लाइब्रेरी से निकले थे, लेकिन लाइब्रेरी से निकलने के बाद सिचैन ने एक बार भी वांजी को नहीं देखा था। और सिचैन जो वांजी को लेकर परेशान होने लगा था, क्योंकि चिरेन को भी नहीं पता था कि वांजी कहाँ पर है। और सिचैन ने वांजी को पूरे क्लाउड रेसिस में ढूंढ लिया था, लेकिन वांजी उसे कहीं पर भी नहीं मिल रहा था। और सिचैन सोचने लगे, कहीं वांजी जिंगई के पास तो नहीं है। और सिचैन वांजी को ढूँढने जिंगई के घर की तरफ निकल गए। और उधर वीवोशियान जो गुसु की मार्केट में भेष बदल कर आया हुआ था, यह जानने के लिए कि वह कौन लोग हैं जो वहाँ के रहने वाले लोगों को परेशान करते हैं और उनसे ज़बरदस्ती मनी लेते हैं। वो श्यान जो एक इन में बैठे हुए टी पी रहे थे और जिनकी नज़र चारों तरफ थी यह देखने के लिए कि आखिर वहाँ पर क्या हो रहा है। लेकिन तभी वहाँ पर कुछ लोग आने लगे जिनके बीच में एक जाना पहचाना चेहरा था और जो था वैन सेक्ट का राजकुमार वैन चाओ, जो ज़बरदस्ती वहाँ के रहने वाले लोगों से और शॉप के ओनरों से पैसे मांग रहा था और कह रहा था कि मुझे पैसे दो वरना मैं एम्परर वूशियान से कहकर तुम सभी को यहाँ से निकलवा दूंगा। मुझे एम्परर वूशियान ने यहाँ पर भेजा है तुम लोगों से मनी कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि यह जगह एम्परर वूशियान की है और तुम्हें यहाँ रहने की हमें मनी देनी होगी। वह सभी जो डरते डरते वैन चाओ को पैसे देने लगे थे और वैन चाओ सबसे पैसे लेकर खुश हो रहा था। तभी एक बुजुर्ग ने आगे आते हुए कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है, एम्परर वूशियान कभी भी किसी से इस तरह पैसे लेने के लिए नहीं कहते। अगर ऐसा होता तो वह सभा में हमें बुलाते और हमसे यह सब कहते, इस तरह तुम्हें यहाँ पर नहीं भेजते और हमारे साथ तुम्हें मारपीट करने की इजाज़त भी नहीं देते। वेनचाओ ने उस बुज़ुर्ग को तेज़ी से पकड़ा और कहा, तुम्हें क्या लगता है कि एम्परर वुशियान तुम जैसे गरीब लोगों को अपने राज्य में बुलाते और तुमसे विनती करते कि यहाँ रहने के हमें पैसे दो? नहीं, उनके लिए तो हम सेक्ट के राजकुमार ही काफ़ी हैं तुम लोगों से इस तरह पैसे वसूलने के लिए, इसीलिए उन्होंने हमसे कहा है ये काम करने के लिए। और कहते हुए वेंचाओ ने उस बुज़ुर्ग को तेज़ी से धक्का दिया। तभी किंग ने उस बुज़ुर्ग को संभालते हुए कहा, लेकिन राजकुमार वैन, यह अंकल क्या गलत कह रहे हैं? यह बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एम्परर वुशियान अगर उन्हें यहाँ से निकालना चाहते या फिर उनसे यहाँ रहने के लिए मनी चाहते तो वह उन्हें सभा में बुलाते और उनसे कहते, वह इस तरह किसी सेक्ट के राजकुमार को उन्हें परेशान करने के लिए नहीं भेजते। विभूषण जिसने अपने फेस पर एक मैजिक किया हुआ था, जिससे वेंचाओ उनसे पहचान नहीं पा रहा था, और वेंचाओ ने कहा, लड़के, तुम्हें क्या लगता है कि एम्परर वुशियान इतनी छोटी सी बात के लिए खुद को परेशान करेंगे या फिर इन गरीब लोगों को अपने राज्य में बुलाएँगे? विभूषण ने खड़े होते हुए कहा, राजकुमार वेंचाओ, मुझे नहीं लगता कि एम्परर वुशियान भी भी किसी अमीर या गरीब में फ़र्क करते हैं, वह सबको इक्वल समझते हैं। तभी वेंचाओ ने कहा, क्या तुम मुझसे ज़्यादा जानते हो एम्परर वुशियान को? विभूषण ने कहा, तो क्या तुम हम सबसे ज़्यादा जानते हो उन्हें? आखिर तुम्हारा उनके साथ क्या रिश्ता है? तुम्हें तो वह कभी अपनी सभा में बुलाना भी पसंद नहीं करते। वेंचाओ जिसे अब विभूषण की बात पर गुस्सा आने लगा था और वेंचाओ ने अपने सिपाहियों से कहा, इस लड़के को पकड़ो, इसे तो आज मैं बताता हूँ कि राजकुमार वेंचाओ से बहस करने वालों का क्या हर्ष होने वाला है। वेंचाओ के सिपाही जो विभूषण को पकड़ने के लिए आगे बढ़ने लगे थे, तभी विभूषण ने अपनी मुट्ठी घुमाई और देखते ही देखते वह सिपाही जो अपनी जगह से दूर जाकर पड़े, सभी जो विभूषण की तरफ़ देखने लगे थे, क्योंकि उनके अंदर कल्टीवेशन पावर है और कल्टीवेशन पावर तो इस राज्य के महाराज एम्परर वुशियान के पास है, फिर गुसु में रहने वाले गुसु के राजकुमार लान वांजी के पास। लेकिन लान वांजी कभी भी अपनी पावर को इस तरह किसी के सामने यूज़ नहीं करते, तो क्या यह खुद एम्परर वुशियान है? सर वेंचाओ भी समझ चुका था कि सामने वाला शख्स कोई आम इंसान नहीं है, वह खुद एम्परर वुशियान है। और वेंचाओ जो वहाँ से भागने लगा था, तभी एम्परर वुशियान ने एक बार फिर से अपनी मुट्ठी घुमाई और देखते ही देखते वेंचाओ उन बुज़ुर्ग मैन के पैरों में आकर गिर चुका था, जिस पर वैन चाओ ने हाथ उठाने की कोशिश की थी। और एम्परर बीबूशान ने कहा, राजकुमार वैन चाओ, इनसे माफ़ी मांगो और कहो कि आज के बाद तुम यहाँ रहने वाले किसी भी इंसान से मनी नहीं मांगोगे और वह भी एम्परर भूसियान का नाम लेकर। विभूषण जो अभी भी अपने रूप में नहीं आया था, वह सभी जो विभूषण की तरफ़ देखने लगे थे और कहने लगे थे, आखिर आप कौन हो? विभूषण ने उन सभी की तरफ़ देखा और कहा, मुझे एम्परर विभूषण ने यहाँ पर भेजा है और उन्होंने कहा है कि आज के बाद अगर आप लोगों से यहाँ रहने के लिए कोई भी मनी मांगे तो आप उन्हें मनी नहीं दोगे, क्योंकि एम्परर विभूषण कभी भी आप लोगों से इस तरह यहाँ रहने के लिए मनी नहीं मांगेंगे, क्योंकि यह आप लोगों का घर है और आपके घर में रहने के कोई आपसे पैसे नहीं मांगेगा। सभी जो एम्परर विभूषण की जय जयकार करने लगे थे, तभी सामने के एक शॉप ओनर ने कहा, चलिए आप हमारे साथ चलिए, हम चाहते हैं कि आप हमारे शॉप की वाइन चखें, हमारी शॉप पर बहुत ही अच्छी वाइन मिलती है। और उधर गुसू में लैन सिचैन और लैन चिरेन जो वांजी को ढूंढ रहे थे और वह वांजी को ढूंढते हुए ही जिंगई के घर पहुँच चुके थे। चिरेन ने जिंगई से कहा, जिंगई बेटा मुझे बताओ क्या वांजी यहाँ पर आया है? तभी जिंगई ने कहा, हाँ वह सुबह यहाँ पर आया था, लेकिन उसने कहा था कि वह बड़ा होना चाहता है और इसीलिए बड़ा होने के लिए उसे काम करना होगा और वह काम करने के लिए लाइब्रेरी में गया था। सिचैन ने कहा, हाँ वह लाइब्रेरी में काम करने आया था, लेकिन काम करने के बाद ना जाने कहाँ चला गया और हमें लगा कि शायद वह तुम्हारे पास आया होगा। तभी जिंगई ने कहा, नहीं वह मेरे पास नहीं आया होगा क्योंकि वह तो वाइन पीने गया होगा। सिचैन और चिरेन ने एक दूसरे की तरफ़ देखा और जिंगई की तरफ़ देखते हुए कहा, वाइन पीने? लेकिन वह वाइन नहीं पीता। तभी जिंगई ने कहा, लेकिन वह आज वाइन पीने गया होगा क्योंकि उसे बड़ा होना है और बड़े लोग ही वाइन पीते हैं। उसने मुझसे कहा था कि उसे बड़ा होना है और मैंने उसे बताया था कि बड़े लोग क्या करते हैं। मेरे बाबा तो सारा दिन काम करते हैं और उसके बाद वाइन पीते हैं। तो उसने कहा था कि वह भी आज काम करेगा और रात को वाइन पीने जाएगा। सिचैन और चिरेन जो दोनों ही डर चुके थे। सिचैन ने कहा, बेटा मुझे बताओ कि वह वाइन पीने कहाँ पर गया होगा। तभी जिंगई ने कहा, घुसू के बाहर वाली शॉप पर, क्योंकि मेरे बाबा वहीं से वाइन पीकर आते हैं और मैंने उसे भी वहीं जाने के लिए कहा था। सिचैन और चिरेन जो अब जिंगई की बात नहीं सुनना चाहते थे और तेज़ी से गुसू के बाहर की शॉप की तरफ़ दौड़े। और उधर विंग जो वाइन पीने के लिए उस शॉप के अंदर आया, लेकिन एक चेहरे पर विंग की नज़रें पूरी तरह से ठहर चुकी थी, क्योंकि वहाँ पर वांजी बैठा हुआ था। और विंग ने धीरे से बुदबुदाया, गुसू प्रिंस लानवांजी, लेकिन यह यहाँ पर क्या कर रहे हैं? क्या वह यहाँ पर वाइन पी रहा है। विंग उठा और वांजी के सामने जाकर बैठ गया। विंग ने देखा कि वांजी ने पहले से ही ड्रिंक की हुई है और वांजी ने विंग की तरफ़ देखा और कहा, क्या आप भी यहाँ बड़े होने के लिए वाइन पीने के लिए आए हैं? विंग ने वांजी की तरफ़ देखा, जो अभी भी उतना ही क्यूट और इतना ही अडोरेबल नज़र आ रहा था। विंग ने कहा तो क्या तुम यहाँ पर बड़े होने के लिए वाइन पीने के लिए आए हो? वांजी ने बहुत ही क्यूटली अपना सर हिलाया और कहा हाँ तो क्या तुम्हें मैं बड़ा लग रहा हूँ? क्या मैं बड़ा हो गया हूँ? विंग ने कहा, तुमसे किसने कहा कि वाइन पीने से बड़े होते हैं? तभी वांजी ने कहा, जिंगई ने कहा था, जिंगई ने मुझसे कहा कि जब मैं वाइन पीऊँगा और मैं बड़े लोगों की तरह काम करूँगा तो मैं अपने आप ही बड़ा हो जाऊँगा। विंग ने कहा, लेकिन तुम बड़ा क्यों होना चाहते हो? वांजी ने कहा, क्योंकि बड़े होने के बाद सब समझदार हो जाते हैं और बिना समझाए उन्हें सब कुछ समझ आ जाता है। विंग जो वांजी की तरफ़ देख रहा था, इसके मासूम शब्दों में उसे पेन छिपा हुआ नज़र आ रहा था। विंग ने कहा, ऐसा क्या है जिसे समझने के लिए तुम बड़ा होना चाहते हो? वांजी जिसकी आँखें अब बंद होने लगी थी, वांजी ने कहा, आप नहीं जानते, मुझे बहुत जल्द एक वाइफ के रूप में यूनमैक जाना है और मैं नहीं जानता कि वाइफ कैसे बना जाता है और इसीलिए मैं बड़ा होना चाहता हूँ ताकि मुझे सब कुछ समझ में आ जाए और मुझे पता चल जाए कि मैं वाइफ कैसे बन सकता हूँ। विंग जो वांजी की मासूम आँखों में एक डर देख रहा था, वांजी जो पूरी तरह से बेहोश होने लगा था और विभूषा ने वांजी को अपनी बाहों में संभाल लिया। वांजी जो बेहोशी की हालत में भी केवल एक ही शब्द बोले जा रहा था, मैं अब बड़ा हो जाऊँगा और समझदार भी हो जाऊँगा। सिचैन और चिरेन जो वांजी के बेहोश होने से पहले ही वहाँ पर आ चुके थे और वांजी और विंग की सारी बातें सुन चुके थे और चिरेन ने सिचैन को वांजी के पास जाने से रोक लिया था क्योंकि चिरेन ने एम्परर वुशियान को पहचान लिया था। वुशियान के हाथ में बंधे हुए एक ब्रेसलेट से जो वांजी के पिता का था और मैरिज के समय एम्परर वुशियान को दिया गया था। विंग ने वांजी को गोद में उठाया और शॉप से बाहर ले जाने लगा। तभी शॉप के ओनर ने कहा, आप इन्हें लेकर कहाँ जा रहे हैं? आप हमसे कहिए, हम इन्हें इनके घर तक छुड़वा देते हैं, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तभी विंग ने कहा, नहीं, मैं खुद उसे यहाँ से ले जाऊँगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। विंग जो वांजी को लेकर उस शॉप से बाहर निकल चुका था और चिरेन और सिचैन जो विंग के पीछे पीछे जाने लगे थे। विंग अपनी बग्गी के पास पहुँचा और विंग ने बहुत ही कंफर्टेबली वांजी को बग्गी में लिटाया और वैनिंग से कहा, वैनिंग, इसे पूरी सावधानी के साथ गुस्सों में छोड़ाना और ध्यान रखना, इसे कोई परेशानी ना हो और इसकी फैमिली को मत बताना कि इसे मैंने यहाँ पर छुड़वाया है। वैनिंग ने कहा, एम्परर वुशियान, क्या यह गुसु प्रिंस लानवान जी हैं? विंग ने बहुत ही प्यार से वांजी की तरफ़ देखा और उसके फोरहेड को टच करते हुए कहा हाँ वैनिंग, यह मासूम गुसु प्रिंस लान वांजी है, जो हमारे यूनमक में आने के लिए बड़ा होना चाहता है। लेकिन वैनिंग वह नहीं जानता कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके बड़े होने में मुझे उसकी मासूमियत ही अच्छी लगती है। अब जाओ वैनिंग, इसे गुसु तक छोड़ाओ, वरना अगर किसी ने देख लिया तो सब गुसु प्रिंस लानवानजी पर उंगली उठाएँगे, क्योंकि गुसु में वाइन पीना मना है। और वैनिंग वांजी को लेकर वहाँ से निकल गया। विंग जो अभी भी वांजी की तरफ़ ही देख रहा था, जो बग्गी में सोया हुआ था और उधर सिचैन और चिरेन जो एक दूसरे की तरफ़ देख रहे थे। चिरेन ने कहा, सिचैन, अब मुझे उसे यूनवक भेजने में कोई डर नहीं लग रहा है, क्योंकि हमारे सिवा भी कोई है जो उसकी मासूमियत की कीमत समझता है। चलिए फ्रेंड, आज का पार्ट मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। आज का पार्ट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएँ। तो चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय।